Hi friends, good morning. Here this is KPS KIRAR. और आज सुबह जो मैंने मोटिवेशनल किताब पढ़ी और जो सीखा आज मैसिव एक्शन के बारे में, वो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। और आज श्रीमद् भगवद गीता में छठे अध्याय के तेईसवें श्लोक को पढ़ा, असंशयम महाबाहो मनो निग्रहम चलम। अर्जुन ने श्री कृष्ण से पूछा कि इस मन को निग्रह पाना, नियंत्रण करना बड़ा कठिन है। तब श्री कृष्ण करते कहते हैं कि अभ्यासेन तो कौन्तेय वैराग्येण च ग्राह्यते। हे अर्जुन, अभ्यास और वैराग्य के द्वारा, त्याग के द्वारा इस मन का नियंत्रण किया जा सकता है, निग्रह किया जा सकता है। और हम सब लोगों ने पढ़ा है कि करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रसरी यावत जाते ही सिल पर होत निशान। यानी कि बार बार अभ्यास करने से कोई मंद बुद्धि व्यक्ति भी बुद्धिमान हो जाता है। जिस प्रकार किसी कुएं में बार बार रस्सी के ऊपर नीचे आने जाने से पत्थर पर भी गहरे गहरे निशान हो जाते हैं। लेकिन हमारा जो अभ्यास होना चाहिए वो कॉन्शियस होना चाहिए, सचेत होकर होना चाहिए। क्योंकि किसी ने कहा है कि प्रैक्टिस मेक्स परफेक्ट, ये आधा सत्य है। Practice makes only permanent that's you are doing. Practice से केवल वो चीज़ें परमानेंट होती हैं जो आप कर रहे हैं। Only good practice makes perfect. केवल अच्छी प्रैक्टिस ही किसी चीज़ को परफेक्टनेस की तरफ ले जा सकती है। और दूसरी बात है कि हमारा जो अभ्यास होना चाहिए, हमारा जो एक्शन होना चाहिए, वो मैसिव एक्शन होना चाहिए। हम उदाहरण देखते हैं अपने आसपास, हम वो डीजल इंजन, वो जनरेटर, कोई ट्रैक्टर जो हैंडल से स्टार्ट होता है, उसको देखते हैं कि अगर धीरे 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 उस हैंडल को चलाया जाए तो शायद कभी वो मशीन चालू नहीं होगी। लेकिन मैसिव एक्शन, तीव्र प्रयास, लगातार प्रयास करने से बहुत जल्दी चालू हो जाती है। आपने हैंडपंप देखे होंगे, कोई हैंडपंप मान लो 50 बार में पानी निकालेगा और आप 40 बार प्रयास करने के बाद 10 मिनट के लिए बैठ जाते हैं, फिर 35 बार चलाते हैं और 5 मिनट के लिए फिर बैठ जाते हैं, फिर 30 बार चलाते हैं और फिर 10 मिनट के लिए बैठ जाते हैं। आप कभी हैंडपंप से पानी नहीं निकाल पाएंगे। आपको लगातार मैसिव प्रयास करना होगा जब तक कि आपको सफलता ना हो जाए। यही सिद्धांत जीवन में लागू होता है। कोई स्टूडेंट प्रिपरेशन कर रहा है पीएससी की, कोई यूपीएससी की, उस स्टूडेंट को एक दिन पढ़ाई की, दो दिन नहीं की, तीन दिन पढ़ाई की, एक दिन पढ़ाई नहीं की तो कभी सक्सेस नहीं मिल पाएगी या बहुत लंबे समय के बाद सक्सेस मिलेगी। लेकिन अगर आपका मैसिव एक्शन है, आपने बर्थडे को छोड़ दिया, आपने शादी को छोड़ दी, आपने अपना एक लक्ष्य बना लिया और लगातार उस प्रयास में आप सदैव मैसिव एक्शन में काम कर रहे हैं, हर पल हर क्षण आप उसके लिए काम कर रहे हैं, बहुत तेज़ी से बहुत जल्दी एक बार में ही सफलता मिल जाएगी। क्योंकि स्वामी विवेकानंद ने भी कहा है कि उठो, जागो और तब तक मत रुको जब तक कि आपको लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए। तो मैसिव एक्शन बहुत ज़रूरी है, सतत प्रयास, लगातार प्रयास, हमेशा प्रयास, एक बार ताकत लगा के प्रयास कर लो और लाइफ टाइम के लिए फ्री हो जाओ। With this thank you so much दोस्तों, आज की इस बेहतरीन लर्निंग।